अब देखते हैं वक्रासन, वक्र याने ट्विस्ट इस आसन का यह नाम इसलिए है क्योंकि अन्तिम स्थिती में कमर के ऊपरी हिस्से को ट्विस्ट किया जाता है यह आसन खुद का ही पूरक है और इसकी स्थिती है दंडासन स्थिती से आसन में आने के लिए अपने एक पैर को घुटने में मोड ले मुड़े हुए पैर के तलवे को दूसरे घुटने के बगल में रखे जो पैर मुड़ा है वही हाथ पीछे ले जाएं उंगलियां पीछे की तरफ हो उस हाथ से वजन के लिए सपोर्ट ले शरीर को ट्विस्ट करके हाथ को मुड़े हुए घुटने की बाहरी तरफ घुमाएं और उस पैर की उंगलियों को छूने की कोशिश करें फाइनल पुजिशन में ध्यान रहें पीठ सीधी हो गर्दन उस तरफ मुड़े जिस तरफ पैर मुड़ा है और पीठे की तरफ देखें कंधे एक लाइन में हो सीधा पैर पूरा रिलाक्स हो इस तिती में कुछ देर नॉर्मल सांस लेते हुए रहें आसन से निकलने के लिए क्रोस हुई बाजू को सांस अंदर लेते हुए उठा कर वापस ले जाए और साथ साथ अपनी गर्दन और कंधों को सीधा करें फिर अपना पीछे वाला हाथ छोड़ दे पैर सीधे करके स्थिती में ले आए और यही आसन दूसी तरफ से दोहराए कर दोहराए